हेलो फ्रेंट्स आगे हम इस प्रव्लम को सॉल करते हैं question क्या कहता है तो square root of 21, 51 by 169 is क्या कह रहा है कि एक mixed fraction दिया हुआ है 21, 51 by 169 और कह रहा है कि इसका square root find out करिये और हमें बताइए कि क्या value इन 4 option में से आएगे तो आएए पहले mix fraction इसको fraction में change करेंगे तो क्या होगा 169 into 21 plus 51, 169 into 21 plus 51, denominator में क्या आएगा 169 आएगा इसका under root हमें निकालना है इसको simplify करते हैं तो value जो उपर में आती है वो क्या आती है 3600 by 169, under root निकालना है जैसा कि हमको मालूम है कि 3600 किसका profit square होता है वो होता है आपका 60 का उसी तरीके से 169 किसका profit square होता है 13 का तो हम इसको simplify करेंगे जब यह square root हटाएंगे तो यहां क्या value आएगी 60 by 13 value आने वाली है अब 60 by 13 को हम में option में mix fraction में दिया है तो हम इसे mix fraction में change करना होगा mix fraction में change करेंगे जब हम तो 4 is to 8 by 13 value आएगी जो है आपकी option number 2 4 is to 8 by 13 इस question का सही answer